हाँ जी, गुड इवनिंग। ठीक है, स्टार्ट करें क्लास। यस सर। तो पिछली क्लासेस में हमने AFM स्टार्ट ही नहीं किया था, पिछली क्लासेस में कुछ नहीं किया था। पिछली क्लासेस में हमने टाइम वैल्यू ऑफ मनी पढ़ा था और इसके अलावा कॉन्सेप्ट ऑफ कंपाउंडिंग थोड़ा बहुत देखा था, इसके अलावा स्टैंडर्ड डेविएशन क्या होता है ये सब कुछ देखा। जो वो बेसिक्स कोई चैप्टर नहीं है, वो आगे आने वाले चैप्टर्स में काम आएगा। तो आज से हम स्टार्ट कर रहे हैं और पहला चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं और सर उसका नाम है, उसका नाम है advanced capital budgeting, advance capital budgeting. Sir ये वही CAPITAL BUDGETING है क्या जो हमने सीए इंटर में पढ़ा था? यस, उससे थोड़ा सा ज़्यादा, थोड़ा सा ज़्यादा, ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा चेंज है, वो सब आपको आता, मुझे ज़्यादा मेहनत नहीं करवानी। अगर देखा जाए तो सीए इंटर में आपने दो टॉपिक पढ़ा था CAPITAL BUDGETING का, एक बेसिक्स था और दूसरा था रिस्क एनालिसिस। यहाँ भी रिस्क एनालिसिस ही पढ़ना है, पर हमको पढ़ना है एडवांस रिस्क एनालिसिस। सर तो इसमें क्या-क्या कंटेंट रहेगा, एडवांस कितने नंबर का आता, कितने नंबर का आता ये तो कोई भी नहीं बता पाएगा अभी। क्या-क्या कंटेंट्स है स्टडी मैट के हिसाब से मैं आपको बता देता हूँ, मेरे साथ साथ लिखोगे। इसके अंदर सबसे पहले जो हमको पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे बेसिक्स। सर बेसिक्स तो पढ़ा बेटे, वो वाला बेसिक्स टाइम वैल्यू अपन ये वाला बेसिक्स CAPITAL BUDGETING के अंदर क्या बेसिक्स है। तो यहाँ क्या पढ़ाओगे, यहाँ वो चीजें पढ़ाऊँगा जो हमारे सिलेबस में तो नहीं है लेकिन बीच में किन्हीं किन्हीं क्वेश्चंस में पूछ लिया है। मान लो क्या IRR, internal rate of return, pay back period, discounting pay back period, CFAT क्या होता है, ये सब कुछ है, तो हमको करना तो पड़ेगा अच्छे से, ठीक है। इट मीन्स ये मेरे सिलेबस में नहीं है तो भी मैं पढ़ाऊँगा, ये मान के कि आपको सीए इंटर का बहुत ज़्यादा कुछ याद नहीं, थोड़ा बहुत याद है तो हम मैनेज कर लेंगे, ठीक है। पढ़ाऊँगा मतलब एक ही एग्जाम्पल से मैं सब कुछ डिस्कशन कर दूँगा।
दूसरा जो डिस्कशन करना है, अ, वैसे तो मैं दूसरा रिप्लेसमेंट पढ़ाता हूँ, लेकिन अब जो आपके स्टडी मैट में है उसी सीक्वेंस में मैं पढ़ाने की कोशिश करूंगा। न्यू स्टडी मैट की मैं बात कर रहा हूँ, AFM की। उसमें क्या डाला हुआ है? उसमें सबसे पहले डाला हुआ है inflation in capital budgeting. Inflation in capital budgeting. Sir क्या ये सीए इंटर में था? हाँ जी, ये सीए इंटर में था और आप पढ़ के आए हुए, मुझे ज़्यादा तकलीफ नहीं होनी है। सर होता क्या, समझाओ ना। समझाऊंगा ना भाई, समझाऊंगा, थोड़ा सा इंतजार करो। जब ये टॉपिक समझाऊंगा तो डिटेल में समझाऊंगा, अभी से समझाने का कोई मतलब नहीं। Third, risk analysis in capital budgeting, ये भी पढ़ा हुआ है आपका, risk analysis in capital budgeting. ये कहाँ पढ़ा हुआ है? पढ़ा हुआ है सर, आपने पढ़ा था रिस्क एडजस्टेड डिस्काउंटिंग रेट, आपने पढ़ा था सर्टेनिटी इक्विवेलेंट अप्रोच। सर याद नहीं है? हाँ मुझे मालूम है, मैं मान के यही चल रहा हूँ कि आपको याद नहीं। हालांकि इसमें और चीजें आ रही है, इसमें सिमुलेशन आएगा, इसमें डिसीजन ट्री आएगा। डिसीजन ट्री वहां था, बच्चों टाइप का था, यहाँ डिसीजन ट्री थोड़ा सा एडवांस लेवल। फोर्थ, सर इसके बाद हम लोगों को क्या पढ़ना है? इसके बाद आप लोगों को पढ़ना है आपका सीए इंटर का फेवरेट टॉपिक, रिप्लेसमेंट डिसीजन, और लास्ट पढ़ेंगे हम adjusted present value, adjusted present value APV। ठीक है सर, अब सुनो मेरी बात को, बस इतना ही है, खत्म, कैपिटल बजटिंग खत्म। वाह सर, बिल्कुल छोटा सा चैप्टर और बहुत ज़्यादा समस्या नहीं है, डरने की बात नहीं है कि यार कुछ स्पेशल, कुछ डरने की बात नहीं है, नॉर्मल है, नॉर्मल करो, धीरे से करो। मैं आपको डरा दूं कि यार ये आए, कुछ नहीं है भाई, सिंपल है। ठीक है सर।
हम लोगों को स्टार्ट कहाँ से करना चाहिए था? वैसे वैसे तो हम पहले रिप्लेसमेंट करते, फिर ये सब कुछ करते, पर मेरा टारगेट क्या है? मेरा टारगेट है कि जब आप स्टडी मैट खोलो नया वाला AFM, तो पहला टॉपिक आपको इन्फ्लेशन दिखे, मजा आएगा, एग्जाम्पल्स। दूसरा टॉपिक रिस्क एनालिसिस दिखे, तीसरा टॉपिक रिप्लेसमेंट दिखे, चौथा टॉपिक एडजस्टेड, और उसके बाद चैप्टर खत्म हो जाओ। कितना अच्छा लगेगा कि यार मेरी बुक मैं जो करवा रहा हूँ, आपके नोट्स आपके स्टडी मैट से मैच हो रहे हो, हर टॉपिक वाइज उसी सीक्वेंस में जिस सीक्वेंस में स्टडी मैट है, तो सर मजा आ जाएगा फिर तो। यस, मैं यही चाहता हूँ, मजा आए। अच्छा सर, तो ये बात है। हाँ, मैंने भी, मैं भी आपको इसी तरीके से पढ़ाने वाला, पर इन सब से पहले, क्योंकि मैं सीधा यहां नहीं पहुंच रहा हूं, इन्फ्लेशन में मैं पहुंच सकता हूं कि ये मान के कि आपको CAPITAL BUDGETING आता है, पर यार देखो सीए इंटर निकल चुका है, और सीए इंटर जरूरी नहीं है कि हर किसी का फाइनेंशियल मैनेजमेंट अच्छा हो या हर किसी को चीजें बहुत आसानी से समझ में आ जाए कि मैं सीधा उठाकर रिप्लेसमेंट स्टार्ट कर दूं या मैं सीधा उठाकर डिसीजन ट्री स्टार्ट कर दूं। तो सर करना क्या है, आज की क्लास में मैं आपको सीए इंटर याद दिलाऊंगा कैसे होता है और किसके थ्रू, बेसिक्स। फिर से बोल रहा हूं, बेसिक्स आपके सिलेबस में नहीं है, पर मैं आपको करवाने जा रहा हूं, ठीक है, मजबूरी है, आज की क्लास वही चलेगी, पूरा वही चलेगा। तो लिखोगे फर्स्ट बेसिक्स। क्या होता था CAPITAL BUDGETING? Sir CAPITAL BUDGETING में हम इवैल्यूएशन करते थे, हमें लॉन्ग टर्म के लिए पैसा इन्वेस्ट करना होता था, लॉन्ग टर्म के लिए। तो लॉन्ग टर्म के लिए पैसा इन्वेस्ट करना है तो हमें उन प्रोजेक्ट्स में पैसा लगाना चाहिए कि नहीं लगाना चाहिए, ये इवैल्यूएशन करते थे। और इस इवैल्यूएशन करने की बहुत सारी टेक्निक्स थी जी, बस वही लिखवा रहा हूँ एक बार। इट मीन्स मैं क्या लिखवाने जा रहा हूँ, मैं आपसे बोल रहा हूँ कि हम कर क्या रहे हैं। सर हम कर रहे हैं, मेरे साथ साथ लिखना है, हल्के में मत ले लेना, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट प्रपोजल। कोई लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट प्रपोजल है, उसका हमको क्या करना है सर? उसका करना है हमको इवैल्यूएशन।
डिसीजन लेना है और इवैल्यूएशन करने के लिए जो टेक्निक्स यूज की जा रही है उसका नाम क्या है? Capital budgeting. और Capital Budgeting को अगर देखा जाए, Capital Budgeting की बहुत सारी मेथड्स हैं, उसको मैंने दो भागों में बांटा है। एक पार्ट, एक ऐस, एक, एक पार्ट जिसमें हम कैश फ्लो को डिस्काउंटिंग नहीं करते, हम प्रेजेंट वैल्यू ऑफ मनी को इग्नोर करते हुए चलते, और दूसरा पार्ट जिसमें हम कैश फ्लो को डिस्काउंटिंग करते। इट मीन्स अगर मैं कहूँ तो इसको दो पार्ट में बांट दिया, ठीक है सर। कौन कौन सा? फर्स्ट, सेकंड। पहला क्या है? पहला हम जिसमें इसको बोल रहा हूं मैं नॉन डीसीएफ टेक्निक्स, जिसमें हम कैश फ्लो को डिस्काउंटिंग नहीं करते, और एक क्या आ गया डीसीएफ टेक्निक, जिसमें कैश फ्लो को डिस्काउंटिंग करते। ठीक है जी, नॉन डीसीएफ टेक्निक और डीसीएफ टेक्निक्स। और नॉन डीसीएफ टेक्निक्स में हमें, हमने पढ़ा है, हम पढ़ेंगे, मैं ये नहीं बोल सकता क्योंकि हम नहीं पढ़ेंगे। सर क्या क्या था? एक था पे बैक पीरियड और दूसरा था एवरेज रेट ऑफ रिटर्न भी बोलते हैं और इसको अकाउंटिंग रेट ऑफ रिटर्न भी बोलते हैं। एवरेज रेट ऑफ रिटर्न या फिर अकाउंटिंग रेट ऑफ रिटर्न, ठीक है, कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि ये वैसे भी नहीं आने वाला है, पर कभी आ गया तो इसलिए मैं करवा रहा हूँ। एक क्लास जाए तो जाए, पर सारी चीजें रिवाइज तो हो जाए। और डीसीएफ टेक्निक में हमको करना है डिस्काउंटिंग पीबीपी। पीबीपी का मतलब क्या होगा? Pay back period, discounting pay back period. Sir दूसरा क्या करना है? Net present value. तीसरे नंबर पे हमें क्या करना? प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स।
जिसको पीआई बोलते थे। और फोर्थ नंबर पे क्या करना है हमको, इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न। ठीक है, पता होना जरूरी है, तो उसके बिना काम नहीं होगा। दैट्स इट। तो ये सारी चीजें वो है जो हम पढ़ चुके हैं और उसको हमें याद करना है। ठीक है, आपको याद करना पड़ेगा और वो मैं याद दिलाऊंगा एक एग्जाम्पल के थ्रू। मेरी कोशिश रहेगी कि ये मैं सब कुछ याद दिला दूं। ठीक, पर अल्टीमेट जो इंपॉर्टेंट है आपके लिए, अल्टीमेट इंपॉर्टेंट है वो एनपीवी और है आईआरआर। अल्टीमेटली हमको एनपीवी वाला ही काम करना है। एनपीवी ये आपके लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए इसको स-, इसको समझने के लिए टाइम लग जाए तो लग जाए, पर ये दो चीजें अच्छे से समझेंगे हम। ठीक है, पहले स्टार्ट कैसे करें, पहले मैं एक एग्जांपल लेता हूं और उस एग्जांपल से समझाने की कोशिश करूंगा। हर चीज एक ही एग्जांपल से, मैं ज्यादा टाइम खराब नहीं करूंगा, एक ही एग्जांपल से ये भी समझाऊंगा, ये भी समझाऊंगा, ये सारी की सारी चीजें एक ही एग्जांपल से समझाऊंगा, आईआरआर को छोड़कर। नोट कर लीजिए, लिख लिया है? यस, लिखोगे मेरे साथ साथ। मैंने कहा एक ही एग्जाम्पल से करवाने वाला। एग्जाम्पल नंबर वन लिखोगे, cost of project one lakh twenty five thousand, cost of project rupees one lakh twenty five thousand. ठीक है, हम किसी प्रोजेक्ट में पैसा लगाने का सोच रहे हैं और हमको मालूम है कि उसमें पैसा लगाएंगे तो कितना पैसा आज लगाना पड़ेगा, one lakh twenty five thousand. Life of project पाँच साल, वो प्रोजेक्ट पाँच साल चलेगा और पाँच साल बाद उस प्रोजेक्ट को ख़त्म कर देंगे, टर्मिनेट कर देंगे, बंद कर देंगे। और बंद करेंगे तो हमारा अनुमान है कि हमको मिलेगा थर्टी फाइव थाउजेंड। सर उससे कुछ आएगा कि नहीं आएगा? आप प्रोजेक्ट में पैसा लगा रहे हैं तो क्यों लगा रहे हो? बिजनेस में पैसा लगा रहे हो तो पैसा आएगा, डेप्रिसिएशन भी लगेगा। सर डेप्रिसिएशन का रेट?
25% per annum, WDV method. WDV method आता है ना, हर साल धीरे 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 कम होता है। अब जब हमने प्रोजेक्ट में पैसा लगा दिया तो करोगे क्या सर? प्रोजेक्ट में पैसा लगा, जो भी प्रोडक्ट बनाएंगे उसका बेचेंगे, तो हर साल का सेल्स कितना सर ये बताइए। तो हमारा अनुमान है कि एक्सपेक्टेड सेल्स होगा first year, second year, third year, fourth year and fifth. कितना कितना एक्सपेक्टेड सेल होगा? 90,000, 80,000, 1,10,000, 75,000 and 50,000. This is expected sales. कि प्रोडक्ट बनाकर बेचोगे तो हर साल मिलेगा 90,000, 80,000, किसी साल 1,10,000, 75,000 और 50,000। तो सर खर्च भी तो आएंगे, यस, और खर्च आएंगे, यहाँ लिख रहा हूँ साइड में, तो मैं आपसे बोल रहा हूँ वेरिएबल कॉस्ट है एट द रेट, या फिर वेरिएबल कॉस्ट इक्वल टू लिख, वेरिएबल कॉस्ट इक्वल टू 35%। इसके अलावा फिक्स कॉस्ट भी है एक्सक्लूडिंग डेप्रिसिएशन। डेप्रिसिएशन के अलावा, डेप्रिसिएशन को छोड़कर फिक्स कॉस्ट कितना है, तो ये है sir rupees ten thousand per annum. और टैक्स का रेट कितना है, tax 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 का रेट है 30% और कॉस्ट ऑफ कैपिटल, और कॉस्ट ऑफ कैपिटल है 10%। कॉस्ट ऑफ कैपिटल मतलब जिससे डिस्काउंटिंग करते हैं। और सर निकालना क्या है, calculate payback period, payback period के अलावा accounting rate of return sir, इसके अलावा एनपीवी सर, इसके अलावा पीआई और इसके अलावा discounting payback period. अभी मैंने रोक लिया है आपको क्या निकालने के लिए, आईआरआर, क्योंकि आईआरआर इसमें निकालोगे तो बहुत हालत खराब हो जाएगी। ठीक है, ठीक है सर, अब हम लोग तैयार हैं, बहुत बारीकियों से एक एक चीज समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले हम किसी प्रोजेक्ट में पैसा लगा रहा है, हाँ सर प्रोजेक्ट में पैसा लगा रहा है, कितना पैसा लगा रहा है, एक लाख पच्चीस हजार पैसा गया, कैश आउटफ्लो, और हम देखेंगे कि जितना लगा रहा है उससे ज्यादा आना चाहिए, और जो आता है उसको हम डिस्काउंटिंग करते हैं। हाँ बोलो, हाँ, तो जो डिस्काउंटिंग करेंगे, जो पैसा आएगा, तो सेल्स को डिस्काउंटिंग करना है कि वेरिएबल कॉस्ट माइनस करके डिस्काउंटिंग करना है, कि फिक्स कॉस्ट भी माइनस करना है, कि फिर टैक्स वैक्स भी माइनस करना है। एक्चुअल में डिस्काउंटिंग किसको करना है? कैश फ्लो का मतलब क्या है, ये समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर क्या मतलब है कैश फ्लो। सर हम present value of cash outflow, cash outflow एक लाख पच्चीस हजार, पर जो कैश इनफ्लो है वो क्या ले, सेल्स ले ले या फिर खर्च काटने के बाद ले। सर सेल्स नहीं लेना है, सेल्स में से सारे कैश एक्सपेंसेस माइनस करने हैं, सेल्स में से सारे ऐसे खर्चे माइनस करना जो कैश में है, और वो माइनस करने के बाद जो कैश फ्लो आएगा उसको डिस्काउंटिंग किया जाता है। एग्जैक्टली क्या यहाँ कैश फ्लो दिखाया गया है? नहीं सर, यहाँ सेल्स दिया है, तो सेल्स में से एक काम करते हैं, सारे एक्सपेंसेस माइनस कर देते हैं, और जो आएगा उसका नाम रहेगा कैश फ्लो, हालांकि उसका नाम रहेगा कैश फ्लो आफ्टर टैक्स। करें स्टार्ट? यस सर, तो चलो काम करें। तो अभी हम ये सब कुछ नहीं निकाल सकते, हम लोगों को सबसे पहले काम क्या करना पड़ेगा, हम लोगों को सबसे पहला काम ये करना पड़ेगा कि हमें कैश फ्लो निकालना पड़ेगा। तो working note number one, presentation important है, मेरे साथ साथ काम करना। कैलकुलेशन ऑफ कैश फ्लोज, हालांकि आगे से हम इसको कैश फ्लो आफ्टर टैक्स बोलेंगे। कितने साल काम करना हमको? सर हम लोगों को टोटल मिलाकर पांच साल। एक, दो, तीन, चार, पाँच। एक, दो, तीन, चार और पाँच। ठीक है, सबसे पहले क्या लिखेंगे सर? सेल्स।
सेल्स कितना कितना है, नब्बे हजार, अस्सी हजार, एक दस, पचहत्तर और पचास, ये वाला सेल्स लिखेंगे। Ninety thousand, eighty thousand, one lakh ten thousand, seventy five thousand और फिफ्टी थाउजेंड। इसमें से माइनस क्या करोगे, वेरिएबल कॉस्ट, और वेरिएबल कॉस्ट कितना परसेंटेज है चेक करो। Variable cost, variable cost sir thirty five percent. अब यार एक ये तरीका था कि नब्बे हजार इंटू पैंतीस परसेंट, अस्सी हजार इंटू पैंतीस परसेंट, ऐसे ना करके आप भी जानते हो हालांकि पहले कैलकुलेटर में लिख लेना point three five into ninety thousand, thirty one five hundred, अस्सी हजार इक्वल टू ट्वेंटी एट थाउजेंड, एक लाख दस हजार equal to thirty eight five hundred, seventy five thousand equal to two six two five zero और fifty thousand is equal seventeen thousand five hundred. समझ में आया ना कैसे किया मैंने? पहले लिखा मैंने पॉइंट थ्री फाइव, फिर into ninety thousand equal to अस्सी हजार इक्वल टू एक लाख दस हजार इक्वल टू, इस तरह से काम किया। सर इसके बाद क्या माइनस करना है? इसके बाद माइनस करना है फिक्स्ड कॉस्ट, और फिक्स्ड कॉस्ट हर साल का कितना है? टेन थाउजेंड, दस हजार, दस हजार, दस हजार, दस हजार और दस हजार। अब जो आएगा उसका नाम क्या है? अब जो आएगा उसका नाम क्या है? बोल जल्दी से बोलो। सर सेल्स में से वेरिएबल कॉस्ट और फिक्स कॉस्ट माइनस कर दिया है, यस। डेप्रिसिएशन माइनस नहीं किया और इंटरेस्ट भी माइनस नहीं किया, और इंटरेस्ट माइनस होता भी नहीं है, वो मैं आपको समझाऊंगा अगली क्लास में कि क्यों नहीं होता। सर इसका मतलब है, इसको वैसे बोला क्या जाता, earning, earning before interest and tax, और क्या माइनस नहीं किया, डेप्रिसिएशन एंड एमोर्टाइजेशन, इबिडा बोला जाता है, इबिडा।
Earning before interest, tax, depreciation and amortization. Depreciation और एमोर्टाइजेशन ये माइनस, डेप्रिसिएशन माइनस नहीं की। वैसे इसको हम ये भी बोल सकते थे cash flow before tax, cash flow before tax ये भी बोला जा सकता। ऐसा कैश फ्लो जिसमें से डेप्रिसिएशन माइनस नहीं हुआ इसलिए तो कैश फ्लो नाम है, और टैक्स भी माइनस नहीं हुआ। एक बार निकाल ले क्या, ninety thousand minus thirty one five hundred minus ten thousand, forty eight five, अस्सी हज़ार माइनस अट्ठाईस हज़ार माइनस दस हज़ार, फोर्टी टू थाउजेंड, एक लाख दस हज़ार minus thirty eight five hundred minus ten, sixty one five hundred, seventy five thousand minus two six two five zero minus ten thousand, three eight seven five zero, fifty thousand minus सत्रह हज़ार पाँच सौ माइनस दस, ट्वेंटी टू फाइव हंड्रेड। ठीक है जी, ठीक है सर। अब याद रखना, याद रखना, याद रखना, याद रखना, इसमें से वही खर्चे माइनस करना है जो कैश में जा रहे हैं। डेप्रिसिएशन माइनस होगा कि नहीं होगा? डेप्रिसिएशन माइनस नहीं होगा क्योंकि वो कैश एक्सपेंसेस नहीं है। टैक्स माइनस होगा कि नहीं? टैक्स माइनस होगा, टैक्स तो माइनस हो गया, टैक्स तो जा रहा है। तो प्रॉब्लम क्या है, सुनो प्रॉब्लम क्या है, पहले सुन लेना उसके बाद लिखना। प्रॉब्लम क्या है, जैसे ही मैं टैक्स निकालने की कोशिश करूंगा, और टैक्स का रेट कितना है सर, टैक्स का रेट है थर्टी परसेंट। जैसे ही मैं टैक्स निकालने की कोशिश करूंगा तो प्रॉब्लम क्या आएगी सुनना। प्रॉब्लम इनकम टैक्स वाला कहेगा थर्टी परसेंट किसका निकालोगे सर? मैं कहूँगा थर्टी परसेंट तो मुझे फोर्टी है, बोले फोर्टी एट फाइव हंड्रेड का नहीं, इनकम टैक्स के हिसाब से आप इसमें से डेप्रिसिएशन माइनस कीजिए क्योंकि आपको टैक्स का अमाउंट पता करना है। आपको टैक्स का अमाउंट चाहिए, इसलिए टैक्स का अमाउंट चाहिए, इसलिए मुझे मजबूरी में डेप्रिसिएशन माइनस करना पड़ेगा। बात समझ में आती है? यस। इट मींस हाँ तो सर फिर बाद में उसको एड बैक कर लेंगे, हाँ बाद में उसको हम प्लस कर लेंगे। हम क्यों माइनस कर रहे हैं? क्योंकि टैक्स निकाला इस पे नहीं जाता, टैक्स निकाला जाता प्रॉफिट बिफोर टैक्स पे। अच्छा सर, इसलिए इसमें से क्या माइनस किया जाएगा? इसीलिए इसमें से माइनस किया जाएगा डेप्रिसिएशन। अब डेप्रिसिएशन किस पे निकाला जाए?
हाँ जी, डेप्रिसिएशन का क्या चक्कर है सर? पच्चीस परसेंट लगाना है, बिल्कुल। पच्चीस परसेंट किस पर लगेगा, सोच समझ के जवाब दीजिएगा। एक लाख पच्चीस हजार माइनस पैंतीस हजार, एक लाख पच्चीस हजार माइनस थर्टी फाइव थाउजेंड, इसका पच्चीस परसेंट, या फिर सीधा एक लाख पच्चीस हजार का पच्चीस परसेंट। कहाँ निकाला जाएगा डेप्रिसिएशन? अधिकतर बच्चे ने क्या गलतियां किया था? अधिकतर बच्चे क्या गलती करते? अधिकतर बच्चे ये गलती करते हैं कि वो सेल्वेज वैल्यू माइनस कर देते। सेल्वेज वैल्यू माइनस नहीं होगा। अगर रेट ऑफ डेप्रिसिएशन दिया, रेट दिया है, तो डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करते समय कभी भी सेल्वेज वैल्यू माइनस नहीं। इंपॉर्टेंट है, चाहो तो लिख लेना अपनी कॉपी में। अगर रेट दिया है तो कभी भी सेल्वेज वैल्यू माइनस नहीं होगा, ये बात आपको याद रखनी, ठीक है। मतलब किस पे निकलेगा? वन लाख ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। तो चले one lakh twenty five thousand into पच्चीस परसेंट, तो सर ये आ गया three one two five zero two three four three seven one seven five seven eight one three one eight three one eight four ले लेता हूँ, नाइन एट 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 ले लिया, ठीक है। क्या कोई ऐसे बच्चे हैं जिनको डब्ल्यू डी वी मेथड से डेप्रिसिएशन निकालना नहीं आता है शॉर्टकट से? हाँ सर है। तो बताइए शॉर्टकट कैसे लगाया? दो तरीके हैं, दो तरीके। पहला तरीका क्या है? पहला तरीका ये है कि कॉस्ट ऑफ मशीन कितना है सर? एक लाख पच्चीस इंटू पच्चीस परसेंट माइनस पच्चीस परसेंट माइनस पच्चीस परसेंट माइनस पच्चीस परसेंट, एक दो तीन, एक दो तीन चार माइनस पच्चीस, इस तरह से निकाला। एक लाख पच्चीस हजार इंटू पच्चीस परसेंट माइनस पच्चीस परसेंट निकालोगे तो ये आते जाएगा, ठीक है। और दूसरा तरीका यह है कि पहले साल का डेप्रिसिएशन निकाल लिया आपने, यस, तो सर दूसरा तरीका क्या है ये भी बता दो।
दूसरा तरीका है कि लिखोगे point seven five. Sir point seven five क्यों? क्योंकि यार पच्चीस परसेंट कटा ना, अगर पच्चीस परसेंट कटा तो अगले साल जो डेप्रिसिएशन है वो पूरा नहीं निकलेगा, पचहत्तर परसेंट ही तो निकलेगा। इस साल के डेप्रिसिएशन से कंपैरिजन करोगे अगले साल का डेप्रिसिएशन तो पचहत्तर परसेंट, इस साल से पचहत्तर percent, it means point seven five into depreciation पहले साल का मालूम है थ्री वन टू फाइव जीरो, दूसरे साल, तीसरे साल, चौथा साल, पांचवा साल करके देख लो। Sir point seven five into three one two five zero equal to किया, ये आ गया, फिर इक्वल टू किया, ये आ गया, फिर इक्वल टू किया, ये आ गया, फिर इक्वल टू किया, ये आ गया। आपकी जैसी मर्जी आप कर सकते, ठीक है। सर ये तो हमको सीए इंटर से आता, मैं जानता हूँ आपको सीए इंटर से आता है, धीरे करो यार, फाइनल देना एक ही बार देना और निकालना है, तो पूरी बारीकियों से चीजों को समझ ले। रब कर दूं ना इसको, ठीक है सर। अब क्या करना है, बस बंद करते हैं इसको। अब जो आएगा उसका नाम क्या रहेगा सर? अब डेप्रिसिएशन भी माइनस हो चुका है तो इसको हम प्रॉफिट बिफोर टैक्स बोल सकते हैं कि बोल सकते हैं प्रॉफिट बिफोर टैक्स। Forty eight five hundred minus three one two five zero, one seven two five zero, forty two thousand minus two three four three seven, one eight five six three, sixty one five hundred minus one seven five seven eight, four three nine two two, three eight seven five zero minus one three one eight four, two double five double six, बाईस हज़ार बाईस हज़ार पाँच सौ minus nine eight eight eight, one two six one two. ठीक है, ठीक है सर, यहाँ तक बात हो चुकी है। अब क्या करेंगे, अब टैक्स, अब तो टैक्स निकाल सकते हो ना। यस सर, टैक्स, और टैक्स का रेट कितना है, थर्टी परसेंट। कैसे करना, point three, point three into one seven two five zero, तो सर ये आ गया five one seven five, one eight five six three equal to ये आ गया five five six nine, four three nine two two, one three one seven seven, two double five double six, ये आ गया सेवन सिक्स सेवन ज़ीरो और वन टू सिक्स वन टू, तो ये आ गया थ्री सेवन एट फोर। ठीक है, अब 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 मुझे क्या चाहिए? अब मुझे ये चाहिए कि यार कैश फ्लो कितना। अगर मैं बोलूं कैश फ्लो मैं सीधा भी निकाल सकता हूं, ये मुझे मालूम है फोर्टी एट फाइव हंड्रेड और इसमें से सीधा क्या माइनस करना है, टैक्स। तो मैं तो सीधा कैश फ्लो आफ्टर टैक्स निकाल सकता हूं ना यार। सर फोर्टी एट फाइव हंड्रेड में से सीधा माइनस कर सकते हो फाइव पर कर सकता हूं, पर मुझे जरूरत है पैट की, profit after tax. Profit after tax की जरूरत है, इसी वजह से मैं पहले पैट निकालूंगा और फिर डेप्रिसिएशन को एड बैक कर दूंगा। अब क्या निकालेंगे? अब निकालेंगे profit after tax one seven two five point seven into one seven two five zero, तो सर ये आ गया one two zero seven five one eight five six three one two nine nine four four three nine two two three zero seven four five two double five double six one seven eight nine six और one two six one two eight eight two eight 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 two. अब जो बेकार में माइनस किया उसको क्या करना पड़ेगा, प्लस क्या चीज, डेप्रिसिएशन three one two five zero two three four three seven one seven five seven eight one three one eight four और नाइन एट एट एट। फाइनल करें और फाइनल हम निकालने जा रहे हैं, क्या निकालने जा रहे हैं, हम निकालने जा रहे हैं सी एफ ए टी।
Cash flow after tax one two zero seven five plus three one two five zero, तो ये सर आ गया four three double three two five, one two nine nine four plus two three four three three six four three one, three zero seven four five plus one seven five seven eight, one seven five seven, four eight three two three, one seven eight nine six plus one three one eight four, three one zero eight zero eight eight two eight plus nine eight eight eight, one eight seven one six. एक बार मिला लूँ, फोर डबल थ्री टू फाइव ठीक है, three six four three one, four eight three two three, three one zero eight zero, one eight seven one सही। तो ये काम करना पड़ेगा सर आपको। वाह सर मजा आ गया, जल्दी से नोट करोगे? हाँ जी हो गया, ठीक है सर। अब इसके अलावा इसके अलावा मुझे और एक चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी। ये तो हो गया मेरा cash flow after tax. It mean sir ये हुआ कि किसी प्रोडक्ट को आप बना रहे हो, बिल्कुल, और जिस प्रोडक्ट को आप बना रहे हो, जिस प्रोडक्ट को आप बना रहे हो उसको बेचने से तो पैसा आएगा बिल्कुल, लेकिन सर जिस प्रोजेक्ट में आपने पैसा लगाया है, जिस मशीनरी में पैसा लगाया है, उस मशीनरी को क्या करोगे, पांच साल बाद बेच देंगे, तो सर उससे भी तो पैसा आएगा। यस, उसको भी तो कंसीडर करना पड़ेगा कहीं ना कहीं। जी हाँ, उसको बोला जाता है टर्मिनल वैल्यू। टर्मिनल वैल्यू मतलब, मतलब अगर प्रोजेक्ट को टर्मिनेट कर दिया जाए, अगर प्रोजेक्ट को बंद कर दिया जाए, तो बंद करने पे लास्ट में कितना पैसा आएगा? ये भी पैसा आएगा, पर ये तो जो मैन्युफैक्चर कर रहा है उसको बेचने से आएगा, और ये जो पैसा आएगा ये प्रोजेक्ट से आएगा पांचवें साल के अंत में। तो सर वो भी निकालना पड़ेगा, यस, और उसको हम क्या नाम देंगे? उसको नाम देंगे टर्मिनल वैल्यू। तो वर्किंग नोट नंबर टू यहीं कर ले क्या? यस, क्या लिखेंगे? Calculation of terminal.
तो लिखोगे वर्किंग नोट नंबर टू। ये जगह चाहिए हमें, क्या निकालना है? टर्मिनल वैल्यू। टर्मिनल वैल्यू क्या है? अगर प्रोजेक्ट को टर्मिनेट कर दिया जाएगा तो कितना पैसा मिलेगा, दिस इज टर्मिनल। ठीक है, तैयार हो? हाँ सर। सबसे पहले क्या लिखा जाता है? सबसे पहले लिखा जाएगा सेल्स कंसिडरेशन, कि आज से क्या अनुमान है कि पाँच साल बाद मशीन कितने की बिकेगी, दिस इज सेल्स कंसिडरेशन। और शायद मैंने एग्जांपल में लिखा हुआ कितना, थर्टी फाइव थाउजेंड, थर्टी फाइव थाउजेंड। मशीन बेचने से हमें मिलेगा थर्टी फाइव थाउजेंड, सेल्स कंसिडरेशन। माइनस क्या करोगे, डब्ल्यू डी वी या बुक वैल्यू। सर मशीन बेचने से थर्टी फाइव थाउजेंड आएगा, हो गया ना काम, अब क्या चाहती हो बेटे? जैसे ही मैं मशीनरी बेचने जाऊंगा तो जैसे ही बेचूंगा तो इनकम टैक्स वाला आ जाएगा, कहेगा कैपिटल गेन देना पड़ेगा, कैपिटल गेन टैक्स। मैंने कहा वो थर्टी फाइव थाउजेंड पे देना, बोले नहीं थर्टी फाइव थाउजेंड पे नहीं देना पड़ेगा, मशीनरी को बेचने से जितना फायदा होगा उस पे देना पड़ेगा कैपिटल गेन। तो कैपिटल गेन कैसे निकाला जाता है सर? मशीन बेचा कितने में और उसका उस समय बुक वैल्यू क्या था, ठीक है, उसको बोलते हैं डब्ल्यू डी वी या बुक वैल्यू। अब बुक वैल्यू कितना आएगा? एक लाख पच्चीस हजार की मशीन है, एक दो तीन चार पाँच, सर वो आ गया two nine six six three, two nine six six three. Sir ये कैसे आया? किसी बच्चे ने मुझे रिप्लाई किया था सर एक लाख पच्चीस हजार में से ना पूरा डेप्रिसिएशन माइनस कर दो, ये भी एक तरीका है। या फिर एक तरीका ये भी है, सुनो यार पचहत्तर परसेंट ही तो बचा, बात समझने की कोशिश करना। इट मीन्स मैंने क्या किया, मैंने एक शॉर्टकट लगाया, मैंने कहा यार मैं लिख देता हूँ point seven five. Point seven five क्यों लिखा? क्योंकि इस साल की, इस साल मशीनरी की जो वैल्यू है पच्चीस परसेंट डेप्रिसिएशन कटेगा तो पचहत्तर सेवेंटी फाइव परसेंट ही तो बचेगा। यस, तो सेवेंटी फाइव, फिर उसके अगले साल सेवेंटी फाइव, तो मैंने पॉइंट सेवन फाइव इंटू एक लाख पच्चीस हजार एक दो तीन चार पाँच, ये आ गया।
पॉइंट सेवन फाइव इंटू एक लाख पच्चीस हज़ार, पॉइंट सेवन फाइव इंटू एक लाख पच्चीस हज़ार, एक दो तीन चार पाँच, टू नाइन सिक्स सिक्स थ्री, यही आना था। ठीक है सर, तो बताओ यहाँ जो आएगा उसका नाम क्या रहेगा? Capital gain thirty five thousand minus two nine six six three, तो ये आ गया सर फाइव थ्री थ्री सेवन। और इस पे क्या लगेगा? टैक्स, और टैक्स का रेट कितना है? थर्टी परसेंट। तो ये आ गया one six zero one six zero one. Question बड़ा सिंपल सा है, आंसर चाहिए। टैक्स काटने के बाद नेट मेरे जेब में कितना आएगा? समझना ठीक से, क्वेश्चन सिंपल सा है। टैक्स काटने के बाद मेरे जेब में कितना आएगा टैक्स काटने के बाद? सर मशीन, कुछ बच्चे ने मालूम है क्या जवाब दिया था? Five three three seven minus one six zero one, five five three three seven minus one six zero one. Answer उन्होंने बोला था थ्री सेवन थ्री सिक्स, टोटली गलत है। मैं क्या बोल रहा हूं, मैं ये बोल रहा हूं भाई इनकम टैक्स काटने के बाद मेरे जेब में बेचने से, मशीनरी को बेचा, बेचने से आया थर्टी फाइव थाउजेंड और उसमें से इनकम टैक्स वाला आ गया, बोले टैक्स तो दो, उसमें से थर्टी फाइव थाउजेंड में से मैंने वन सिक्स जीरो वन दिया, वन सिक्स, तो मुझे थर्टी फाइव थाउजेंड में से माइनस करना पड़ेगा वन सिक्स जीरो वन। कॉन्सेप्ट पता है आपको, ठीक है। तो सर इसको हम ले लेते हैं वन, यहां गलती हो जाती है, इसको ले लेते हैं टू, तो बताओ टर्मिनल वैल्यू कितना, one minus two, thirty five thousand minus one six zero one, तो ये आ गया सर रुपीस थ्री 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 नाइन। ठीक है जी, ये दो वर्किंग नोट मस्ट है, इन दोनों वर्किंग नोट के बिना हमसे क्वेश्चन नहीं बने। ठीक है सर, यहाँ तक काम कर लिया सब बच्चों ने।
यहाँ तक काम हो चुका है। अब इसके बाद हम अपना मेन आंसर बनाना स्टार्ट कर। पहले नंबर पे क्या मांगा है सर? पहले नंबर पे मांगा है pay back period. Pay back period निकाले, क्या होता है pay back period? Sir pay back period का मतलब ये होता है कि आज हमारे जेब से कितना गया, आज हमारे जेब से गया वन लाख ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। तो जो आज मेरे जेब से पैसा जा रहा है वो मुझे कितने साल में रिकवर हो जाएगा? सर पहले साल में कितना जा रहा पैसा? One lakh twenty five thousand. Sir पहले साल में आ गया फोर थ्री थ्री टू फाइव, ठीक है। मैं एक लाख पच्चीस हजार रुपए जमा करने की कोशिश करूं, दूसरे साल में plus three six four three one plus four eight three two three, sir एक लाख अट्ठाईस हजार हो गया और मुझे चाहिए एक लाख पच्चीस हजार। इसका मतलब सर दो साल से ज्यादा लगेगा, पर पूरा तीन साल नहीं लगेगा, तीन से कम लगेगा। तो स्टार्ट करते हैं। पे बैक पीरियड का मतलब क्या है? पे बैक पीरियड का मतलब है कि जो हम पैसे लगा रहे हैं वो पैसे हमें कितने दिन में वसूल हो जाएंगे, रिकवर हो जाएंगे। स्टार्ट कर रहे हैं, देखोगे फर्स्ट पहला काम calculation of pay back period. Presentation कैसे, सबसे पहले लिखेंगे ईयर, फिर लिखेंगे कैश फ्लोस या सी एफ ए टी लिख लेते हैं, सी एफ ए टी, और फिर आ जाएगा यहाँ cumulative C F A T. Sir cumulative C F A T का मतलब मिलाकर, ईयर, ईयर, सी एफ ए टी और क्यूमुलेटिव, ठीक है। टोटल कितना पैसा चाहिए हमें? सर हमें चाहिए वन लाख ट्वेंटी फाइव। इतने पैसे का अरेंजमेंट करना है और देखना चाहते हैं कि इतना पैसा हमारा कितने साल में रिकवर हो जाएगा। सर फर्स्ट ईयर में आएगा, कितना आएगा सर फर्स्ट ईयर में? सर फर्स्ट ईयर में आएगा four double three two five, four double three two five, तो हमारे पास हो गया four double three two five.
ठीक है सर। तो सेकेंड ईयर में कितना आएगा? सेकेंड ईयर में आएगा हमारे पास three six four three one, three six four three one. अब देखिए टोटल कितना हो गया, four double three two five plus three six four three one. Sir total हो गया हमारे जेब में सेवन नाइन सेवन फाइव सिक्स। दो साल हो चुके हैं और दो साल में हमारे पास इतना पैसा आ चुका है। थर्ड ईयर में कितना आएगा सर? थर्ड ईयर में आएगा हमारा four eight three two three, four eight three three plus four eight three two three. तो सर ये तो आ गया one lakh twenty eight zero seven nine. मतलब पे बैक पीरियड कितना आएगा सर? पे बैक पीरियड आएगा दो साल से ज्यादा और तीन साल से कम, ईयर्स में ही मुझे बताना है। इट मीन सर समझाने की कोशिश करोगे? यस मैं समझा देता हूँ। यह है जीरो, यह है एक, यह है दो और यह है तीन। टोटल दो साल निकल चुके हैं और दो साल में अभी तक हमारे पास आ गया सेवन नाइन सेवन फाइव सिक्स, है ना? हाँ सर, ओके सर, बस समझ में। अब थर्ड ईयर, इस साल काम करना पड़ेगा और पैसे चाहिए। और कितने पैसे चाहिए सर? मुझे चाहिए एक लाख पच्चीस हजार, उसमें से आ गया सेवन नाइन सेवन फाइव सिक्स, तो मुझे और चाहिए एक लाख पच्चीस हजार minus seven nine seven five six. तो सर मुझे चाहिए फोर फाइव टू फोर फोर, है ना? यस सर। पर मैं जब पूरा साल काम करता हूं तो कितना आ रहा है? जब हम पूरा साल काम कर रहे हैं तो ये दिख रहा है सर, ये आ रहा है फोर एट थ्री टू थ्री। तो सवाल इस सब बड़ा इंपॉर्टेंट है सर, दो साल में इतना पैसा आ चुका है, पूरा साल काम करूंगा तो मुझे फोर्टी एट थाउजेंड मिल रहा है, मुझे फोर्टी एट थाउजेंड नहीं, मुझे फोर्टी फाइव थाउजेंड चाहिए। तो पूरा साल काम करने की जरूरत नहीं है, थोड़ा सा कम। यस सर। तो pay back period is equal to कम से कम कितना साल लगेगा सर? दो साल तो लगेगा ही लगेगा, प्लस यूनिटरी मेथड आता है आपको, पूरे एक साल में आता है फोर्टी एट थाउजेंड कुछ, प्लस फोर्टी फाइव थाउजेंड के लिए कितना साल, एक से कम। तो मैं क्या करता हूँ, ईयर और यहाँ लिखा ईयर वन डिवाइडेड बाय साल भर में कितना आ रहा है फोर एट थ्री टू थ्री, और मुझे चाहिए कितना फोर फाइव टू फोर।
आ जाएगा। ये तो आता है आपको, interpolation one divided by four eight three two three into four five two four four plus two, तो आंसर आ गया two point nine four years, two point nine four years. This is pay back period. Pay back period होता क्या है? पे बैक पीरियड ये होता है कि जो पैसा आप लगा रहे हो वो पैसा आपको कितने दिन में रिकवर हो जाएगा, इसी को बोला जाता है पे बैक पीरियड। नोट कर लीजिए, फिर बात कर। अब बस मुझे इतना बताओ, पे बैक पीरियड के हिसाब से ये प्रोजेक्ट हमको करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? आंसर चाहिए जल्दी से। पे बैक पीरियड के हिसाब से ये प्रोजेक्ट हमको करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? और कुछ बच्चों के आंसर आए थे कि यस सर कर लेना चाहिए, क्योंकि प्रोजेक्ट की लाइफ है पाँच साल, प्रोजेक्ट की लाइफ है पाँच साल और पैसा रिकवर हो रहा है 2.94 इयर्स में, तो कर लेना चाहिए, क्योंकि उसके बाद सर जो, अ, उसके बाद cut off, cut off break even, यहाँ ब्रेक इवन हो गया, इसके बाद तो हम कमाएंगे ही कमाएंगे, या इसके बाद जो भी पैसा वो हमारा प्रॉफिट ही प्रॉफिट है। पर यार डिपेंड करता कंपनी पे। अगर मैं कहता हूं कि मेरा जो desired payback period, desired standard, मैं चाहता हूं कि मुझे दो साल में ही पैसा रिकवर आ जाना चाहिए, दो साल है मेरा डिजायर्ड पेबैक पीरियड, अगर ऐसा दिया रहेगा क्वेश्चन में तो फिर आपके हिसाब से प्रोजेक्ट नहीं करना चाहिए, क्योंकि मुझे पैसे रिकवर होना चाहिए था दो साल में, पर पैसे रिकवर हो गए 2.94 ईयर, मतलब ज्यादा समय लगेगा, तो प्रोजेक्ट को हमें रिजेक्ट कर लेना चाहिए। इट मीन्स अभी यहाँ कोई इंफॉर्मेशन नहीं दिया है तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है जी। हाँ बोलो। हाँ सर, बात समझ में, this is pay back period. अच्छा अभी मैं अभी और भी बात पूछ, काम की चीज, अगर मैं कहता हूँ दो प्रोजेक्ट है ए और B, A B, pay back period इसका है तीन साल, और इसका है चार साल। दोनों में से कौन सा प्रोजेक्ट करोगे, ए या बी? ऐसा प्रोजेक्ट जिसका पेबैक पीरियड तीन साल है या ऐसा प्रोजेक्ट जिसका पेबैक पीरियड चार साल है, कौन सा प्रोजेक्ट करो दोनों? सर ऐसा प्रोजेक्ट करेंगे जिसमें पैसा जल्दी रिकवर हो, लोअर इज बेटर, यस, जिसमें पैसा जल्दी रिकवर हो वो प्रोजेक्ट अच्छा है। तो उस हिसाब से कौन सा प्रोजेक्ट अच्छा? प्रोजेक्ट ए है। ठीक है सर, यहां तक भी हमको बात समझ। अब सोच समझ के जवाब देना, सोच समझ कर जवाब देना। मैं कह रहा हूं इसमें पैसा लगा है कॉस्ट, इसमें लगा है एक लाख और इसमें भी लगाना है हमको एक लाख। दोनों में से कोई एक, एक प्रोजेक्ट करना है, आंसर देना सोच समझ के। इसमें भी एक लाख है, इसमें भी एक लाख, और मैंने सी एफ ए टी निकाल कर दे दिया, एक दो तीन चार पाँच, दोनों ही पाँच पाँच साल के प्रोजेक्ट हैं। प्रोजेक्ट ए में पैसा लगाता हूं तो पहले साल आएगा पचास हजार और दूसरे साल भी आएगा पचास हजार, फिर आएगा दस हजार, फिर आएगा पाँच हजार और फिर आएगा दो हजार। तो इसका पेबैक पीरियड कितना दिखा है? दो सर दो साल, दो साल में पैसा रिकवर हो रहा है, यस। प्रोजेक्ट बी में पैसा लगाता हूं तो पहले साल आएगा चालीस हजार, फिर आएगा चालीस हजार, फिर आएगा बीस हजार, फिर आएगा सत्तर हजार रुपए और फिर आएगा अस्सी हजार। कौन सा प्रोजेक्ट कर लेना चाहिए बताओ, डिसीजन आपके हाथ में। अगर मैं पेबैक पीरियड पर जा रहा हूं, पेबैक पीरियड के हिसाब से, तो इसमें पैसा कितने साल में रिकवर हो रहा है? दो साल। इसका पेबैक पीरियड कितना है? दो साल। और इसका पेबैक पीरियड कितना? तीन साल। तो उस हिसाब से कौन सा प्रोजेक्ट अच्छा है? सब प्रोजेक्ट ए, प्रोजेक्ट ए अच्छा है। लेकिन समस्या सुनो, पेबैक पीरियड के साथ समस्या ये है कि एक तो वो time value of money ignore कर देता है, दूसरी समस्या है कि वो बात के कैश फ्लो को, सबसे बड़ी बात, बस एक बार रिकवर हो गया उसके बाद क्या होने वाला हमको उससे मतलब नहीं, पेबैक पीरियड के साथ प्रॉब्लम है, इसलिए पेबैक पीरियड अच्छी टेक्निक्स नहीं मानी जाती। अच्छा मतलब यार बात तो तब होगी कि जब हम पूरा की पूरा कंसीडर करें, पूरा की पूरा, यस, इसलिए पेबैक पीरियड अच्छा नहीं माना, ठीक है। तो इसलिए और एक मेथड हमने पढ़ा जिसका नाम है accounting rate of return, ARR. नाम क्या लग रहा है? नाम लग रहा है अकाउंटिंग रेट ऑफ रिटर्न। सुनो भाई, एआरआर क्या बोलता है? एआरआर बोलता है कि सुनो, आप ये कैश फ्लो वैश फ्लो अपने जेब में डालो, हम अकाउंटिंग की बात करेंगे, और अकाउंटिंग जो है, अकाउंटिंग नाम लग रहा है अकाउंटिंग, और अकाउंटिंग बोलता है कि आप कैश फ्लो पर फोकस मत करो, आप फोकस कीजिए प्रॉफिट आफ्टर टैक्स पे।
आप इसे रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट भी बोल सकते हैं कि आप पैट पे फोकस कीजिए कि आप प्रॉफिट कितना कमा रहे हैं और एक परसेंटेज निकाल लो प्रॉफिट कितना कमा रहे हैं। एवरेज आप पैसा कितना लगा रहे हो? सर पैसा लगा रहे हैं हम एक लाख पच्चीस हजार। आप एवरेज प्रॉफिट कितना कमा रहे हो? मैंने कहा यार मैं तो पहले साल दूसरा कमा रहा हूँ, दूसरे साल दूसरा कमा, बोले आप एवरेज कर लीजिए और उस एवरेज प्रॉफिट पे आपने कितना लगा एक लाख पच्चीस हजार और एवरेज प्रॉफिट तो उस परसेंटेज निकाल लीजिए। अच्छा सर ये बात है, यस। तो दूसरा पॉइंट, इट मीन्स पहले मुझे क्या करना था सर? पहले मुझे निकालना था पे बैक पीरियड, अभी क्या निकालना है? अभी निकालना एआरआर। फिर से सिर्फ और सिर्फ एक मेथड है अकाउंटिंग रेट ऑफ रिटर्न जो प्रॉफिट पे फोकस करता है, इसके अलावा जितनी भी मेथड्स है सब कैश फ्लो पे फोकस करती है। ठीक है सर, तो काम करें क्या? Yes. Point number two, calculation of accounting rate of return, या इसी को क्या बोल सकते हैं? Average rate of return. Accounting rate of return बोल दो या एवरेज रेट ऑफ रिटर्न बोल दो, एक ही बात। ठीक है, और फॉर्मूला क्या था? ARR is equal to average profit after tax divided by initial investment 200। कुछ बच्चे यहाँ एवरेज इन्वेस्टमेंट भी लग सकते हैं। सी इंटर में आपने एवरेज, एवरेज इन्वेस्टमेंट मतलब cost of machine plus salvage divided by two, opening plus closing divided by two. मैं एवरेज एवरेज के चक्कर में नहीं जा रहा हूँ क्योंकि एआरआर मेरे सिलेबस में नहीं है, इसलिए बहुत ज़्यादा डीप में नहीं पढ़ना, एक रफली आइडिया लेते हुए चलो। ठीक है सर, तो अकाउंटिंग प्रॉफिट कितना है इसका एवरेज कर लेते हैं। One two zero seven five plus one two nine nine four plus three zero seven four five plus one seven eight nine six plus eight eight two eight divided by five, तो ये आ गया वन सिक्स फाइव जीरो सेवन। एक बार मैं चेक कर फाइव जीरो एट ले लेते हैं, वन सिक्स फाइव एट कितना लगाकर सर one lakh twenty five thousand. मैं फिर से बोल रहा हूँ, यहाँ मैं एवरेज नहीं ले रहा हूँ, वो आपको आता है एवरेज कैसे करना है। एक लाख पच्चीस इंटू क्या कर देंगे हंड्रेड।
One six five zero eight divided by एक लाख पच्चीस हज़ार इंटू हंड्रेड, आंसर आ गया थर्टीन पॉइंट टू वन परसेंट। बस thirteen point two one percent, simple है। अच्छा, अब क्या है, अब ये है कि मान लो दो प्रोजेक्ट है ए और बी, और इसमें है थर्टीन पॉइंट टू वन परसेंट की कमाई और इसमें है फिफ्टीन परसेंट की कमाई, और आपसे पूछा जा रहा है कि प्रोजेक्ट ए करना चाहिए कि प्रोजेक्ट बी करना चाहिए। ऐसा प्रोजेक्ट जिसमें थर्टीन पॉइंट टू वन परसेंट की कमाई हो या ऐसा प्रोजेक्ट जिसमें फिफ्टीन परसेंट की कमाई हो, आंसर क्या आएगा सर? जिसमें ज्यादा कमाई हो रही है, yes, higher is better, simple, higher is better. अगर एआरआर के बेसिस पे मुझे डिसीजन देना होगा तो मुझे आंसर आएगा हायर इज बेटर, जिसमें ज्यादा आएगा। तो दो मेथड पढ़ा, पे बैक पीरियड और एआरआर, जिसमें मैंने टाइम वैल्यू ऑफ मनी को इग्नोर किया। अब सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट, और अब हम जो बात करेंगे जिसके लिए हम ये क्लास कर रहे हैं, वो है बात है एनपीवी की। डिस्काउंटिंग पे बैक पीरियड में आपको होमवर्क ही दूंगा, एनपीवी की बात करेंगे और एनपीवी बिल्कुल ध्यान से करेंगे, प्रॉपर फॉर्मेट बनाकर करेंगे। प्रेजेंटेशन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आप भी जानते हो मैं एक लाइन में कर सकता हूँ, प्रेजेंटेशन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, कुछ टेक्निकल इश्यू है उसे देख लेते हैं, उसके बाद हम आगे चलते हैं। हाँ जी, एक बार फिर से एक बार चेक करो, फिर से ज्वाइन कर लो, एक बार चेक करके मुझे बताओ वीडियो चल रहा है या नहीं चल रहा। ठीक है, ठीक है सर। अब मैं आपसे यही कह रहा था, हाँ जी सभी लोग ठीक है। हाँ फिर से वापस आते हैं, आधा घंटा है हमारे पास, हम आधे घंटे में काम करेंगे पूरा। तो एनपीवी के लिए यार प्रेजेंटेशन इंपॉर्टेंट है, अ, क्योंकि आपको मालूम है, एक बात समझ लो, क्योंकि आपने आगे नहीं देखा, मैंने आगे देखा है, तो पूरे कैपिटल BUDGETING में हम लोगों का एनपीवी ही निकालना है।
हाँ जी, तो एनपीवी निकालना है तो सर एनपीवी निकालना है। अब अब एक बार मैसेज बंद करोगे और मेरी बात सुनोगे सर। तो एनपीवी निकालना है तो प्रॉब्लम क्या हो रही थी बच्चों को कि किसी किसी क्वेश्चंस में एनपीवी इंस्टीट्यूट किसी और तरीके से निकालता, कभी एक लाइन में काम हो जाता, कभी हर एक क्वेश्चन में प्रेजेंटेशन अलग अलग। काश कोई ऐसा फॉर्मेट मिल जाए, क्वेश्चन कोई भी हो बनाएंगे हम उसी फॉर्मेट में। यस, मैं एक फॉर्मेट बनाने जा रहा हूं और जब भी एनपीवी का क्वेश्चन आएगा हम उसी फॉर्मेट में बनाएंगे, कसम खाते हैं। ठीक है सर, अब मैं कर रहा हूं calculation of NPV. Proper table बना के काम करना है प्लीज। आप भी जानते हो कि कैलकुलेटर मुझे भी चलाना आता है, डिस्काउंटिंग पेबैक पीरियड निकाल चुके, थैंक यू। कैलकुलेटर मुझे भी चलाना आता है, शॉर्टकट मेरे पास भी है, मैं शॉर्टकट में नहीं जा रहा हूं, नंबर नहीं मिलने वाले। हाँ, हम मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, हम चाहो तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन मैं करवाऊंगा, वो शॉर्टकट मेरे पास बहुत सारे तरीके हैं, पर अभी प्रेजेंटेशन प्रॉपर टेबल बनाकर सजाकर करेंगे, सजा के करना पड़ेगा, सजाकर करना पड़ेगा। ठीक है सर, कसम लिख लिए हो, इस तरह से मेरे साथ साथ टेबल बनाओगे। सर हम तो कोई और टेबल बनाते थे, आप जो टेबल बनाते थे उससे मुझे मतलब नहीं है, आपको मैं जो टेबल बना रहा हूँ वो टेबल मेरे साथ साथ बनाना है। सबसे पहले लिखा जाएगा ईयर, फिर लिखा जाएगा प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर, कितना परसेंट है, दस परसेंट, फिर अमाउंट और फिर प्रेजेंट वैल्यू। इसी टेबल में काम करेंगे, जितने भी क्वेश्चन है CAPITAL BUDGETING इसी टेबल में काम होंगे। सबसे पहला काम ए cash outflow. Sir cash outflow पहले क्यों, पहले तो कैश इनफ्लो लिखना चाहिए ना बेटे। क्यों लिखवा रहा हूं, हर चीज सोच समझ के लिखवा रहा हूं, हर चीज सोच समझ के। पहले लिखोगे कैश आउटफ्लो, और यहां क्या आएगा सर, यहां आएगा cost of machine. Cost of machine भी लिख सकते हो, कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट भी लिख सकते हो। मशीन आज लगा रहे हो और हमने सीए इंटर से पढ़ रखा, आज का मतलब जीरो पीरियड, और उसका प्रेजेंट वैल्यू वन ही होगा। कितना लगा रहे हो, वन लाख ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, तो यहाँ जाएगा वन लाख ट्वेंटी फाइव थाउजेंड।
ठीक। इसके बाद इसको हम जोड़ लेंगे। सर इसको क्या जोड़ना, हो तो गया नहीं ना भाई, यहाँ बहुत कुछ आएगा, आपको पता नहीं लगेगा, बहुत कुछ आने वाला है, वर्किंग कैपिटल वगैरह बहुत कुछ आता है, वो मैं समझा दूंगा क्या होता है वर्किंग कैपिटल, वो मुझ पे छोड़ दीजिए। ठीक है सर। तो अब इसको हम जोड़ देंगे और इसको लिखेंगे वन लाख ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। इसको आप टोटल ऑफ ए भी बोल सकते हो या आप इसको present value of cash outflow भी बोल सकते हो। अब आ जाएगा बी और यहाँ लिखोगे कैश इनफ्लोस और कैश इनफ्लो में लिखोगे सी एफ ए टी, जो कि आपने वर्किंग नोट नंबर वन से निकाला है, वर्किंग नोट नंबर वन। और वर्किंग नोट नंबर वन में one two three four five factor वैसे तो दिया रहता, हम तीन डिजिट में फैक्टर लिख रहे हैं, nine zero nine, eight two six, seven five one, six eight three और सिक्स टू वन, दस परसेंट का फैक्टर। फिगर कितना है, four double three two five, three six four three one, four eight three two three, three one zero eight zero, आखिरी कितना है one eight seven one six. Four double three two five into point nine zero nine, sir ये आ गया three nine three eight two, three six four three one into point eight two six, ये आ गया three double zero nine two.
four eight three two three into point seven five one, ये आ गया three six two nine one, three one zero eight zero into point six eight three, ये आ गया two one two two seven है तो eight, point six two one into point six two one into one eight, ये आ गया वन वन सिक्स टू थ्री। निशिता का कहना है फिफ्थ ईयर में, हाँ टर्मिनल वैल्यू किधर गया सर, आएगा ना, मैं उसको अच्छे से लिखूंगा, मैंने कहा ना मैं सजा कर लिखूंगा, मैं अच्छे से लिखूंगा सजा। और सर हमारे पास AFM में टाइम होगा कि ये सब सजाने का? टाइम ही टाइम होगा, आप उसकी चिंता मत करो। तो यहाँ एक और चीज लिखना होता है जिसको बोलते हैं आप टर्मिनल वैल्यू, जो आपने निकाला था वर्किंग नोट नंबर टू से, फिफ्थ ईयर में ही आएगा, पॉइंट सिक्स टू वन रहेगा, और पॉइंट सिक्स टू वन कितना रुपए, ट्रिपल थ्री डबल नाइन, तो three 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 nine nine into point six two one, तो ये आ गया टू जीरो सेवन फोर वन। ठीक है, और तो कुछ बचा नहीं है, आगे बहुत कुछ आएगा, वर्किंग कैपिटल कैपिटल वो बाद में डिस्कस करेंगे। और इन सबको जोड़ दोगे, और जोड़ने से थ्री कोई बताएगा यार टोटल बता दो, मैं कब तक जोड़ता रहूं, कोई तो जोड़ा होगा। One five nine three, thank you Vaijanti. हाँ जी, मतलब बच्चे है, मैं सोच रहा निकल लिए हो गए अभी तक। तो आ गया one five nine three five seven, one five nine three five seven. इसको मैं क्या नाम दे दूंगा सर, इसको नाम दोगे आप टोटल ऑफ बी, ये आ गया टोटल ऑफ ए, ये आ गया टोटल ऑफ बी, तो एनपीवी आ गया बी माइनस ए, और एनपीवी कितना आ रहा है one five nine three five seven minus one lakh twenty five thousand. NPV कितना आ रहा है थ्री फोर थ्री फाइव सेवन। ठीक है।
Three four three five seven. NPV के हिसाब से प्रोजेक्ट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? एनपीवी के हिसाब से यस या नो, आंसर बताओ। पीआई भी निकाल लिया, गुड। पहले मुझे एनपीवी, मैं पीआई पे पहुंच रहा हूं। एनपीवी के हिसाब से प्रोजेक्ट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? यस। क्यों यस? क्योंकि एनपीवी पॉजिटिव है। हाँ, एनपीवी इज पॉजिटिव। अब सुनोगे, अब सुनोगे, मैं पीआई पे पहुंच रहा हूं। अब मैं कुछ पूछने जा रहा हूं, अब आपकी परीक्षा की घड़ी है और यहां मैं चेक करना चाहता हूं कि सीए इंटर में किस लेवल तक पढ़ा हुआ है। मैं जानता हूं अच्छे बच्चे हैं और सभी का जवाब सही है तो अच्छे से ही पढ़ा है, पर ऐसे ही मैं टेस्ट करना चाहता हूं, आपका जवाब चाहिए। मान लो दो प्रोजेक्ट है और इसका एनपीवी आ रहा है आठ हजार और एक का एनपीवी आ रहा है बारह हजार। आठ हजार और बारह हजार, ये तो एक ही प्रोजेक्ट है तो एनपीवी पॉजिटिव है तो एक्सेप्ट। मान लो दो प्रोजेक्ट है, इसका एनपीवी है आठ हजार और इसका एनपीवी है बारह हजार, तो बताओ दोनों में से कौन सा करोगे? दोनों, दोनों, दोनों ही कर सकते हैं, पर मैं क्या, मैं ये कह रहा हूं कि दोनों में से कोई एक करना है, तो दोनों में से कौन सा प्रोजेक्ट करोगे, ए या बी? इसका मतलब क्या है? सभी का आंसर सही है और आंसर आ रहा है बी। यस। तो फाइनली इक्विवेलेंट लाइफ, इक्विवेलेंट की तो मैं अभी पहुंचा नहीं, मैं इक्विवेलेंट तक पहुंचूंगा। इन्वेस्टमेंट की बात है, अभी सिर्फ सिर्फ इतना ही क्वेश्चन है। अगर इतना ही क्वेश्चन है तो आंसर कौन सा आएगा सर? आंसर आएगा बी, जिसका एनपीवी पॉजिटिव है। ठीक, चलो तो अब मैं आपसे कुछ पूछने जा रहा हूं। इसमें पैसा लग रहा है, अब आंसर देना सोच समझ के। इसमें पैसा लग रहा है एक लाख और इसमें पैसा लग रहा है दस लाख, एक लाख दस लाख। इसमें पीवीसीआई दो लाख और इसमें पीवीसीआई बारह लाख।
सर एनपीवी निकल सकता है, यस, पीवीसीआई माइनस पीवीसीओ, इसका एनपीवी कितना है 1 लाख और इसका एनपीवी कितना है 2 लाख। बताओ कौन सा प्रोजेक्ट करोगे? आराम से सोच के बताना, आराम से, मैंने कहा आपके पास टाइम है। सर 1 लाख रुपया लगा रहे हो, यस, आएगा टोटल मिलाकर 2 लाख, तो एनपीवी तो 1 लाख हुआ, यस, और यहां 10 लाख लगा रहे हो और आएगा कितना 12 लाख, तो एनपीवी हुआ 2 लाख। तो दोनों में से कौन सा प्रोजेक्ट करोगे, ए या बी? क्या मैं कह रहा हूं कि यार भूल जाओ, एनपीवी के हिसाब से बताओ, एनपीवी के हिसाब से, पीआई पे तो मैं पहुंच नहीं रहा हूं, एनपीवी के हिसाब से। अगर क्वेश्चन आया कि भाई आपको एनपीवी के हिसाब से ही बताना है तो आप उसमें अपना दिमाग मत चलाना। एनपीवी के हिसाब से प्रोजेक्ट कौन सा करोगे, प्रोजेक्ट बी। हालांकि आप भी जानते हो कि ये गलत है, एनपीवी के हिसाब से प्रोजेक्ट बी, उसको कोई रोक नहीं सकता। सवाल ये है कि एनपीवी कहीं ना कहीं दिल, एनपीवी में भी समस्या है, आपको भी दिख रहा है यार ये क्या लॉजिक है। बोलो कितना पैसा लगा रहे हो, 1 लाख, आ कितना रहा है 2 लाख, 1 लाख लगाकर 2 लाख आ रहा, टाइम्स में बताओ, टाइम्स में 1 लाख रुपया लगाकर आ रहा है 2 लाख, तो टाइम्स कितना हो गया, डबल, 2 टाइम्स। और सर यहां 10 लाख लगाकर 12 लाख आ रहा है, तो टाइम्स में बोलो 1.2 टाइम्स। ठीक है, ठीक है सर, 1 रुपया लगाकर 2 रुपया कमाएंगे सर, और यहाँ 1 रुपया लगा के 1 रुपीज 20 पैसा कमाएंगे, तो बोलो कौन सा अच्छा है सर? ये वाला अच्छा है यार, जितना लगा रहे हो उससे डबल कमा रहे हो ना, यस। इस रेशियो को कुछ बोला जाता है और इस रेशियो को ही तो बोला जाता है पीआई। बिल्कुल सही बोल रहे हो, इसी रेशियो को बोला जाता है पीआई। ठीक है, तो पीआई सिंपल है। और पीआई में डिसीजन कैसे लोगे सर? जिसका पीआई ज्यादा होगा उसको एक्सेप्ट करेंगे। तो हम अगला पॉइंट कर रहे हैं डिस्काउंटिंग पे, पे, पेबैक पीरियड में आपको होमवर्क दूंगा, होमवर्क ही दूंगा डिस्काउंटिंग पेबैक पीरियड। तो पॉइंट नंबर 4 कर रहा है पीआई, हाँ डिजायरेबिलिटी फैक्टर बोल सकते हो, हाँ बहुत सारे नाम हैं, ये तो मैं धीरे धीरे आ, आ रहा हूँ। पीआई का फॉर्मूला PVCI divided by PVCO।
तो सर पीवीसीआई है one five nine three five seven divided by one lakh twenty five thousand, one five nine three five seven divided by one lakh twenty five, one point two seven five सही है, ठीक है, वन पॉइंट टू सेवन फाइव। आखिरी क्वेश्चन, बस सुनना, सुनोगे ध्यान से, आखिरी क्वेश्चन। मेरा ये मानना है, हाँ जी तैयार हो ना? अब मैं आपसे कुछ पूछ, ये लिख लिया होगा वन पॉइंट टू सेवन फाइव सबका आ गया होगा, पीवीसीआई और ये पीवीसीओ। मान लो कोई प्रोजेक्ट ए, ए आंसर चाहिए भाई, आंसर चाहिए, जिसका मैंने कहा कि पीवीसीआई निकला है एक लाख तीस हजार और पैसा जो लगा रहे हो वो लगा रहे हो एक लाख। पीआई के हिसाब से प्रोजेक्ट, पीआई के हिसाब से प्रोजेक्ट एक्सेप्ट करे कि रिजेक्ट करे। एक ऐसा प्रोजेक्ट है जिसमें पीवीसीआई आ रहा, पीवीसीआई समझ रहे हो कि यार डिस्काउंटिंग रेट लेके पूरा डिस्काउंटिंग करके आया एक लाख तीस हजार और पैसा लगाया जा रहा है एक लाख, तो बताइए पीआई के हिसाब से हमको प्रोजेक्ट करना चाहिए कि नहीं करना? सभी का आंसर आ रहा है यस। उसकी वजह क्या है कि जो पीआई है वो एक से ज्यादा है, ठीक ठीक, PI is more than one, ठीक। इसका मतलब ये हुआ। और एनपीवी के हिसाब से करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? एनपीवी के हिसाब से आंसर यस या नो में बोलो, एनपीवी के हिसाब से करना चाहिए कि यस। एनपीवी के हिसाब, एनपीवी क्या है सर? एनपीवी पॉजिटिव आ रहा है तो एनपीवी के हिसाब से भी करना चाहिए।
तो क्वेश्चन ये हुआ, क्वेश्चन ये हुआ, एनपीवी पॉजिटिव आएगा, बहुत काम की चीज है। एनपीवी पॉजिटिव कब आएगा? जब पीआई एक से ज्यादा होगा, है ना? यस सर। तो अगर पीआई के हिसाब से आया एक्सेप्ट, ठीक, मेरी बात ठीक है, सभी का सही है। अब फाइनल, फाइनल हम कंक्लूजन पे पहुंच रहे हैं, बहुत इंपॉर्टेंट कंक्लूजन। तो सर पीआई के हिसाब से अगर वन से ज्यादा था, पीआई वन से ज्यादा आता, इसका मतलब एनपीवी पॉजिटिव आएगा। इसका मतलब सर सीधी सी बात है कि अगर पीआई बोलता है यस तो एनपीवी में भी यस ही आएगा। अच्छा, पीआई के हिसाब से अगर आया एक्सेप्ट तो एनपीवी के हिसाब से भी आएगा एक्सेप्ट। तो सर इसका मतलब है कि पीआई से और एनपीवी से हमेशा डिसीजन एक जैसा ही आएगा। अगर पीआई के हिसाब से यस आया तो एनपीवी के हिसाब से भी यस, क्योंकि पीआई वन से ज्यादा आया आएगा तो एनपीवी पॉजिटिव है। तो सर पीआई और एनपीवी हमेशा एक जैसा डिसीजन देते हैं। मैं सही हूं या गलत? पीआई और एनपीवी हमेशा एक जैसा डिसीजन देते हैं, चाहे आप पीआई से कर लो चाहे एनपीवी से कर लो, आंसर हमेशा एक ही आएगा, या तो यस आएगा या तो नो आएगा, या तो ए, अगर पीआई बोल रहा है ए तो एनपीवी से भी ए ही आएगा, अगर पीआई बोल रहा है बी तो एनपीवी से भी बी ही आएगा। जल्दी से बताओ मेरा स्टेटमेंट अच्छा गलत, सीधा इंसल्ट, सीधा सीधा कोई गलत कैसे बोल सकता है? और कोई है? अच्छा हाँ जी, मतलब समझदार बच्चे हो। हाँ बिल्कुल सर, अ- अभी तो बोल रहे थे सर, बिल्कुल सही। इट मीन्स डिपेंड किस पे करता है। सुनोगे सुनोगे, अगर सिर्फ एक ही प्रोजेक्ट है, सुन लो भाई सुन लो, अगर सिर्फ एक ही प्रोजेक्ट है, एक ही प्रोजेक्ट है, अगर सिर्फ सर एक ही प्रोजेक्ट है तो फिर पीआई से जो आंसर आएगा वही आंसर एनपीवी से आएगा, या तो यस आएगा या तो नो आएगा, अगर सिर्फ सिंगल प्रोजेक्ट है। पर अगर म्यूचुअली एक्सक्लूसिव प्रपोजल है, अगर दो प्रोजेक्ट है, तब पीआई का डिसीजन अलग हो सकता है और एनपीवी का डिसीजन अलग हो सकता है। यस सर, क्या इस बात को लिखवाओगे? नहीं, इसको भी मैं नहीं लिखवाऊंगा, ठीक है, ये जरूरत नहीं है, ये तो बस मैं ऐसे ही पूछ रहा। अच्छा एक बात बताऊं, सोच समझ के काम करना भाई, सोच समझ के जवाब देना। प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट करे या रिजेक्ट कर दे, चाहे पीआई चाहे एनपीवी, प्रोजेक्ट करे या रिजेक्ट कर दे, यस और न्यूट्रल मतलब ना तो एक्सेप्ट ना तो रिजेक्ट।
तो फिर दिक्कत है। हाँ, तो मुझे आपकी क्लास लेनी पड़ेगी, मैं समझ गया, मुझे आपकी क्लास की ज़रूरत है। मेरा पर्सनल ओपिनियन बोलूं, पर्सनल नहीं, मैं एक्चुअल मैं लॉजिक के साथ बात करूंगा और लॉजिक के बाद साथ बात करूंगा तो आंसर आएगा एक्सेप्ट। क्यों का जवाब नहीं दे रहा हूं, आराम से करेंगे क्वेश्चन को, क्यों का जवाब नहीं दे रहा हूं, आप सीधा इसको रिजेक्ट करो और मैं कह रहा हूं एक्सेप्ट। काश कोई आप काश समझ पाए कि ये आता कहां से है, पीवीसीआई आता कहां से है। सर पीवीसीआई आता है यहां से, ये आया पी, तो ये क्या चीज है, ये दस परसेंट, दस परसेंट है क्या, क्या चीज है आखिर ये दस परसेंट? दस परसेंट का और एक नाम है और उसका नाम है रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न। बस ये चीज अगर आपको समझ में आ गया, डिस्काउंटिंग ये है क्या चीज, डिस्काउंटिंग, डिस्काउंटिंग रेट बोल दो, कट ऑफ रेट बोल दो, जो आईआरआर नहीं है, आईआरआर अलग रेट है, आईआरआर अलग है, कॉस्ट ऑफ कैपिटल और एक नाम है इसका, रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न। पांच मिनट है, बहुत सारी बातें कर नहीं सकता, तो अभी मैं आपको एक होमवर्क दे रहा हूं और होमवर्क दे रहा हूं डिस्काउंटिंग पेबैक पीरियड निकालने के लिए, ठीक है, क्योंकि जल्दबाजी में मैं पांच मिनट में ये बात, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है जो मैं बोलने जा रहा हूं। दस परसेंट तो मिलता है, दस परसेंट तो मिलेगा ही मिलेगा, अगर आप दस परसेंट से डिस्काउंट जितना चाह रहे हो उतना मिलेगा। ये यही बात तो करनी है, कल मैं यही वाली बात करने वाला हूँ। आईआरआर के विषय में मैं कल बात करूंगा आपसे, आईआरआर में तो मजा आ जाएगा, ठीक है, ठीक है सर। तो सुनो, अभी बहुत सारी हम बातें नहीं करते, धीरे धीरे काम करेंगे। अभी जो है, अभी ये सब करवा लिया, मैं आपको होमवर्क देने जा रहा हूँ, डिस्काउंटिंग पेबैक पीरियड होमवर्क है और मुझे पूरी उम्मीद है कि आप कर लोगे। हम क्लास ओवर करेंगे। आज की क्लास में हमने सीखा क्या, तो दो तीन चीजें, दो तीन गलतियां मैंने आपकी तरफ से देखा, दो तीन गलतियां देखा। हाँ सर बताओ क्या क्या गलती किए थे। गलती नंबर वन, जब आपने डेप्रिसिएशन कैलकुलेट किया था, हाँ जी, जब डेप्रिसिएशन कैलकुलेट किया था तो गलती नंबर वन सेल्वेज माइनस कर दिया था, पहली गलती। हाँ लैगिंग हो रही है, एक आख लास्ट चल रहा है क्लास का।
शॉर्टकट भी बता दूंगा पक्का। पहली गलती, पहली गलती लिख लो, कहाँ कहाँ गलती है क्या, तो ये गलती ऐसा नहीं है, ये सभी से होती है। तो पहली गलती ये हुई थी कि आपने जब डेप्रिसिएशन कैलकुलेट किया था तो सैल्वेज माइनस कर दिया था, गलती नंबर वन। गलती नंबर दो, जब आपको मैंने पूछा था कि बताओ टर्मिनल वैल्यू कितना, मैंने पूछा था टर्मिनल वैल्यू कितना, तो कुछ बच्चों ने मुझे जवाब दिया था इसमें से ये माइनस कर दिया था। ऐसा नहीं है कि आप ही से गलती होती, सभी से होती है गलती। ये चीजें याद रखना। दो चीजें मैंने आपको बताया, एक ये और एक ये, ठीक है। इसके अलावा सभी बच्चों ने सही रिप्लाई किया, हर चीज का जवाब सही है और आपको सीए इंटर याद है और हमने हर मेथड को थोड़ा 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 इवेलुएट किया। अब डिस्काउंटिंग पेबैक पीरियड का आंसर आप मुझे ग्रुप में मैसेज कर दिया कर देना, तो या फिर किसी ने बनाया होगा तो आप उसको उसका पिक डाल देना, तो सभी का हो जाएगा। इसके आगे कल जो करूंगा मैं बात, वो बात करूंगा मैं एनपीवी पे, डिटेल में डिस्कशन होगा, क्योंकि यार पूरा फोकस। अब हम अब हम सुनोगे सुनोगे पेबैक पीरियड नहीं करेंगे, डिस्काउंटिंग पेबैक पीरियड नहीं करेंगे, एआरआर नहीं करेंगे, आइडिया लेना था, ये कुछ नहीं करने वाले। दो टॉपिक पर बहुत ढंग से बात करेंगे कल, एक है एनपीवी और एक है आईआरआर, दोनों टॉपिक, क्योंकि दोनों टॉपिक बहुत ज्यादा आए हुए हैं, तो इन दो टॉपिक पे पहले बात होगी, ठीक है। हाँ, ड्राइव पे मैं अपलोड कर दूंगा, वो मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी, कल पक्का अपलोड मिल जाएगा आपको बोर्ड नोट्स। तो क्लास ओवर कर रहे हैं हम लोग आज के लिए गुड नाइट। कल से आपका काम चालू हो जाएगा जोरदार ढंग से, ठीक है। बाय, कल मिलते हैं। और कल कोशिश ये करूंगा कि ये जो टेक्निकल इश्यू आ रहा है ये ना हो, ताकि हमारी क्लास ना एक फ्लो में चले, ठीक है जी। Thank you, thank you so much.